तो अभी तक हमने क्लास में क्या के कवर कर लिया है सबसे पहले 2.1 यह जो है यह इंट्रोड़क्शन डू पॉलिनोमेल्स यह क्लास नाइन्थ यूपर बेस्ट था हमने इसका रिविजन किया था उसके बाद जोमेट्रिकल मीनिंग ऑप जीरो सब पॉलिनोमेल आप लोग क्ल जीरो से हमें पता क्या चलता है उसके बाद अगला कॉंसेट था रिलेशन्चेप बिट्वीन जीरो जैन कोफिशेंट्स ऑफ पॉलिनॉमेल्स ठीक है डेस्मोस वेबसाइट का नाम साथ डेस्मोस डी एस एमोस ओके सो एक बर में क्विक रिवीजन करा देता हूं रिलेशन्चेप बिट्वीन या इनफैक्ट एक काम किखीजिये एक बर में बताना क्या हमने ये कवर कर लिया है ये क्विस कवर हो चुका है क्या हो I don't think so नहीं हो आ है तो चलो मुझे question number one के लिए question number one के लिए कितने लोग answer करने के लिए ready हो raise your hands कितने लोग answer करने के लिए ready हो raise your hand पूर्वा आपने सबसे पहले हैं अन्म्यूट करके मेरेको वन का एंसर बताओ आपको स्क्रीन पे वन दिख रहा होगा उसका एंसर बताइए क्यूबिक पॉलिनॉमिल एकसे सर्फ हां पताइए है तो टू जिरोस बूझे रख लेकिन ये क्यूबिक पॉलिनॉमिल क्यूबिक पॉलिनॉमिल मतलब की डिगरी 3 होता और स्क्रीए ज्यूने चाहिए थे प्र एश्यू पूर्वा इसके डिग्री है तीन तो उसके इसमें हमारे पास दो जीरोस कैसे आ रहे हैं एनिवन एल्स नेक्स्ट वस्मेटी इसका मतलब यह नहीं है कि हमेशा उसके तीन जीरोस होंगे इसका यह मतलब होता है कि उसके मैक्सिमम तीन जीरोस होंगे इससे यह पता चलता है कि उसके मैक्सिमम तीन जीरोस होंगे तो कुछ ऐसे केसिस मिलेंगे जहां पर तीन दीखेगा आपको कुछ केसिस मिलेंगे जहां पर दो जीरोस देखने को मिलेंगे कुछ केसे में one and कुछ केसे में एक भी जिरो नहीं मिलेगा क्योंकि यह वाला जो fx वाला polynomial है यह x-axis को दो points पर कट कर रहा है तो इसलिए इसका answer होगा option B इसलिए इसका answer होगा option B सुनिती सुनिती बाला एक बार कीजिए यह से question number two का answer करो एक बार बी अपवर्ड किसी ने में से example पूछा एक मिनिट question number one का तो question number one का example आप ले सकते हो x cube is equal to one x cube is equal to one link तो नहीं होगा एक स्क्राइब हो एक स्क्राइब यह क्यों है कि यह क्यों इसक्राइब जाते हैं कियूबिक में झाल झाल जैसे यह एक example मैंने आपके सामने लिखा हुआ है इसके अगर आप number of zeros find out करने जाओगे तो हम क्या करते हैं हम P of X को equal to zero करते हैं अब P of X को equal to zero करने का मतलब है X cube plus X square is equal to zero अब यहां पे अगर हम X का square common ले ले लेते हैं तो bracket में क्या आजाएगा X plus one आजाएगा X का square common ले ले लेते हैं तो bracket में क्या आजाएगा X plus one आजाएगा this is equal to zero ठीक है कर आया माइनस one यहां से X का value निकल कर आया जीरो और दूसरे जगा से जीरो निकल कर आया माइनस वन तो यहां पर हमको maximum कितने zeros देखने को मिल रहे है maximum हमको यहां पर दो zeros देखने को मिल रहे अगर आप इसको देखना चाहते हो डेस्मोस पर ठीक है हम इसी equation को एक बार visualize भी कर सकते हैं ठीक है इसको हम लोग एक बार चेक भी कर सकते हैं कि ग्राप को दा फंक्शन इस अब दा पॉलिनोमेल इस एक स्क्यू प्लस एक स्क्वेर यह हो गया एक्स क्यूब अब देखो एक और चीज़ देख सकते हैं यहां पर एक्स का जो क्यूब है अमन खान आफ करो कैमरा एक्स का क्यूब जो है अगर मैं इसको इकोल टू जिरो करूंगा न तो यहां से एक्स का एक ही वैलू मिलेगा जिरो और आप ठीक से देख सकते हो कि इसका कितना एक ही पॉइंट पर यह एक सेक्सिस को कट कर रहें राइट यह एक ही पॉइंट पर एक सेक्सिस को कट कर रह है इसके 1,0 राइट इसके 1,0 ओके नेक्स्ट यह मैंने कौन सा बनाया है x का cube minus x का square बनाया है x का cube minus x का square अब अगर आप यहाँ देखोगे तो एक point हमको यहाँ पर देख रहा है 0 और एक point हमको यहाँ देख रहा है one अच्छा यह मैंने आपको जो example लिया था वो plus वाला था आपको जो example लिया था वो plus वाला था यह देखो अगर हम यहाँ पर plus लगा देते हैं तो वो change हो गया 0 है और minus 1 है ठीक है ना 0 है और minus 1 है तो इसमें कहां कितने zeros निकल कर आए इसमें यहाँ पर दो zeros निकल कर आ गए ठीक है इसमें यहाँ पर दो zeros निकल कर आ गए और अगर मैं एक और example लेता हूँ आए बा है अ ना दो आए बागा मैं आए, आए! नहीं नहीं ये एक्डाम्पल नहीं है वाट किन आई टेक आई किन टेक आई ले सकते हैं एक्सक्यूब माइनस एक्सक्यूब मैंने लिया है ये भी एक्डाम्पल नहीं होगा अब अगर आप इसके जीरो देखोगे तो एक यहां एक यहां और एक यहां पर यहां पर टोटल तीन जीरो दो रहे हैं यहां पर टोटल तीन जीरो दो रहे हैं तो फाइनली आपने यहां पर क्या सिखा कि अगर हमारे पास एक क्यूबिक पॉलिनोमिल है क्यूबिक पॉलिनोमिल है मतलब अगर दिख्वाओगा अगर बात करें क्यूबिक को तो मैंने पिछली चूबिक में दिखाए था आपको जैसे कि मैं लेता हूँ x का square ठीक है x का square minus 4 यह देखो यह क्या है x square minus 4 x square minus 4 अगर आप देखोगे तो इसके कितने zeros आ रहे हैं इसके आ रहे हैं 2 zeros क्योंकि x axis पे 2 जगाओं पे cut कर जाए अगर मैं minus 4 के जगाओ पे इसको मैं plus 4 कर दो अब क्या दिख रहा है आपको यह x axis के ऊपर ही रह गया x axis के ऊपर ही रह गया यह अब cut नहीं कर रहा है x square plus 4 no zeros और एक और example final x का square final example ले लिए हम लोग x का square तो अगर आप x का square को देखोगे यह भी एक quadratic polynomial है और इसमें क्योंकि यह सिर्फ 0 पे cut कर रहा है but हमने यह observe कि maximum हमको कितने zeros मिलेंगे तो maximum I will get two zeros maximum मतलब जादा से जादा दो इसका मतलब कहीं पर एक आएगा कहीं पर बिल्कुल भी नहीं आएगा यह भी possible है ठीक है तो I believe यह अच्छे से आपके दिमाग में clear हो गया ओका चलो गाइज क्या मेरी अवाज भी कोई दिक्कत है या मेरी अवाज ठीक से आरही है आप सबको audio is clear? great अपूरवा थूरा सा यूज कर लो इयरफोन्स ओके आच्छा मूविंग फारवर्वर्ड वो वास दा नेक्स गर्ल? स्मिनिती, राइट? अब यहाँ पे simply यह answer ठीक है आपको पता होना चाहिए थोड़ा सा अगर बुक पढ़े हो कि जो quadratic polynomial का graph होता है या तो वो upward होता है या फिर वो downward होता है और यह हम कैसे decide कर पाते है? उसके लिए हमको सिर्फ और सिर्फ ए के उपर दिखना होता है if a is greater than 0 तो upward parabola होता है अगर a less than 0 होता है तो फिर downward parabola होता है ठीक है न? and what is a? a is the coefficient of x square तो क्योंकि यहाँ पर coefficient of x square greater than 0 दिया हुआ है coefficient of x square greater than 0 दिया हुआ है मतलब a greater than 0 दिया हुआ है और अगर a greater than 0 दिया हुआ है इसका मतलब यह क्या होगा? यह यहाँ पर upward parabola हो जाएगा ठीक है न? यह यहाँ पर upward parabola हो जाएगा अगर आपको इसका example देखना है यह देखो अभी यह क्या है x square मानलो x square minus 4 दिखा है मैंने ठीक है x square minus 4 दिखा हुआ है तो यह कौन सा shape है देखो upward parabola है क्योंकि उपर की तरफ expand खुल रहा है और अगर मैं इसके आगे minus लगा दू तो क्या देखने को मिल रहा है बापको कि जब मैंने x square का coefficient को negative कर दिया तो यह downward parabola हो गया notice क्यों कि नहीं जब यह minus x square हो गया था तो अभी यह shape हो गया है इस तरीके से और जब यह देखो plus x square है तो यह क्या हो रहा है plus x square के case में यह ऐसा shape बना रहे राइट very simple to remember very simple to remember next question number three कौन answer करेगा स्मृति का हो गया अपूर्वर ने बताया next कौन answer करेगा anyone अंचू चलिया अंचू बताओ अन्यूट करो वान जी लीनियर पॉलिनॉमिल एक्स प्लस वी वेर ए इस नॉट इकूल तो 0 है जैक्टली 1 0 राइट लीनियर पॉलिनॉमिल के केस में एक्टली 1 0 होता है एक्स प्लस बी वाले फॉम में ठीक है next और कौन है we have Ria yes Ria unmute कीजे yes sir sir option d option d d maximum 4 zeros right yes sir okay lastly Shikhar unmute करो Shikhar sir B 0 अच्छा नॉन जिरो अच्छा इसका क्या डिग्री होता है इसका क्या डिग्री होता है किसका sir जो सामने लिखा है मैंने यह लग्डू का sir not defined not defined right अच्छा क्या हम इसको constant polynomial बोलते हैं क्या हम इसको constant polynomial बोलते हैं yes or no कुछ लोगों का answer yes आ रहे हैं कुछ लोगों का answer no आ रहे हैं शिकर कह रहे हैं ट्रिक्ट हो गया अर्णफ का इसके लिए इसके लिए इसके जगाप एक पर NCRT पर चल जाता हूँ एक मिली टेक्ट यह क्लास आ आपके लिए हमको निकाल ला होगा क्लास नाइन्थ वाला है आप लोगों को मैंने लास्ट क्लास में भी बोला था कि नाइन्थ वाली जो NCRT है उसका पॉलिनॉमिल्स चैप्टर एक बर रीट कर लो ताकि आपके डाउट्स होगे रहा क्लेर हो जाएंगे यह दो को यह नाइन्थ का वह खोड़ रहा हूं पाइल कि नाइन्थ का पॉल देखो यहां पर सबसे इंपोर्टन चीज़ दर डिग्री ओफ नॉन्जिरो पॉलिनॉमिल इस जीरो तो जब हम कॉंस्टेंट पॉलिनॉमिल की बात करते हैं ना तो देखो फाइव इस अल्सों कॉंस्टेंट पांच भी एक नंबर है जीरो भी एक नंबर है तो कहने के लि पॉलिनॉमिल की बात की जाती है तो हम जीरो को छोड़ कर कोई भी नंबर लिखते हैं तो उसको बोलते हैं नॉन जीरो कॉंस्टेंट पॉलिनॉमिल क्योंकि नॉन जीरो कॉंस्टेंट पॉलिनॉमिल में एक खासियत है या एक कॉमन प्रॉपर्टी है सब में और वो यह कि उन सब का degree 0 होता है उन सब का degree 0 होता है दीक है और जब बात होती है 0 की तो 0 की खासियत ये है कि इसकी degree जो है ना वो defined नहीं है इसकी जो degree है ये defined नहीं है और इसलिए इसको नाम क्या दिया गया है confused नहीं होने के लिए इसको नाम दिया गया है 0 polynomial ठीक है ना तो अगर स्क्रीन पे 5 लिखा है माइनस 5 लिखा हूँ है रूट 5 लिखा हूँ है यह सब के सब non-zero constant polynomial कहलाएंगे उन सबका degree 0 होगा लेकिन अगर screen पे 0 लिखा हूँ है तो आप उसको 0 polynomial बोलोगे और उसका degree होगा undefined ठीक है ओके तो आगे बढ़ते हैं फिर हमारा क्वेस्ट का सारा questions done नेक्स्ट तो देखो अब जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं अभी तक कही ना कहीं लास्ट क्लास में ही थे हम लोग तो हमारा जो फर्स्ट एक से अगर मैं अवंति के मॉडिल के हिसाब से बात करूं तो 10m02.1 यह कहीं ना कहीं class 9 polynomials class 9 polynomials introduction to polynomials के उपर बेस्ट था ठीक है इंट्रोडक्शन introduction to polynomials के उपर बेस्ट था फिर आया था 10m02.2 जो की geometrical meaning of zeros की बात करता है जो की geometrical meaning of zeros की बात करता है तो mainly यहां पर हम यह जानते हैं कि हमारा जो graph होता है कोई भी polynomial का जो graph बनता है वो graph x-axis पे जितने points पे cut करेगा उस polynomial के उतने ही zeros होंगे तो अगर एक polynomial का graph मानलो एक cubic polynomial का graph है अगर वो दो point पे cut कर रहा है तो उसके दो zeros होंगे अगर वो geometrical meaning then we have relationship relationship between zeros and coefficients अब यहां पर इसका revision करते है क्योंकि आप लोगों ने भी कुछ खास questions वगेरा solve नहीं किये अमन ने question पूछा है अच्छा जाए है I see we have some messages uh mystic area polynomial the whole number so how minus five is the constant polynomial okay अब को पता चल गया अंकित ने पूछा अंकित पूछ रहा है कि सर हम लोग zeros के लिए y-axis क्यों नहीं count करते तो यार अंकित जब हमने polynomial का graph बनाया ना polynomial का graph बनाया तो zero का funda क्या था अगर हम बात करें एक बार जल्दी से zeros वाली concept पर इसका funda क्या है या क्या concept है concept यह है कि अगर हमारे पास एक polynomial दिया हुआ है अगर हमारे पास एक polynomial दिया हुआ है मानलो ax square प्लस bx प्लस c और हमने क्या किया हमने x के जगा पे m रख दिया such that when x is equal to m comma st लिख रहा हूं such that pm is equal to zero तो जब आपने x के जगा पे m रख दिया ठीक है logic एकदम सिंपल सा है x के जगा पे एक ऐसा number रखा m जिसके कारण polynomial का value zero हो गया जिसके कारण polynomial का value zero हो गया उसी time पे हम क्या बोलते हैं कि m is zero उस time पे हम बोलते हैं m is a zero of px right अंकित यह बोलते हैं अब अगर आप थोड़ा सा थोड़ा सा logic लगाओगे graph बनाने का तो हम इसको y मान लेते हैं इसको y मान लेते हैं ठीक है तो कहने के लिए यह जो pm is equal to zero है pm is equal to zero का मतलब क्या हुआ y is equal to zero अब आपने class 9 में अगर chapter number 4 किया हुआ है coordinate geometry तो वहाँ पे आपको पता होगा कि y is equal to zero का मतलब क्या हुआ y is equal to zero का मतलब हुआ point lies on x-axis point lies on x-axis ठीक है in fact class 8 में भी आप लोगों ने किया होगा ठीक है तो y is equal to zero होने का मतलब है point x-axis के उपर लाई करें तो इसलिए हमको यहां से यह पता चला कि zeros जो है वो ultimately क्या होते zeros ग्राफ के x-axis के उपर के points होते हैं जब वो graph x-axis पे cut कर रहा होता है क्लियर एक अंकित अभी भी कोई doubt है इतना तो पता है न कि कोई भी point अगर x-axis पे लाई करते है तो उसका y-coordinate 0 होगा और कोई भी point अगर y-axis पे लाई कर रहा है तो उसका x-coordinate 0 होगा ठीक है ना और भी कुछ पूछना है तो आप unmute करके पूछ सकते हो अंकित यहां पर कोई doubt नहीं होना चाहिए क्योंकि यह हमारा पहला topic के पहला chapter मैं पढ़ा रहा हूँ तो यहां मैं चाहता नहीं हो कि कि किसी भी student का किसी तरीके का doubt हो कुछ पूछना हैंकित अन्मीट करके पूछ सकते हो हो गया यह सब पूर्व एक्जाक्ली अमन ने question पूछा कि सर एक स्क्वेर प्लस फोर टाइप का पॉलिनोमिल का हम ग्राफ ड्रॉ कैसे करते हैं हमको नहीं पता सर अमन सबसे पहले तो अभी ग्राफ ड्रॉ करना इतना जरूरी है नहीं आप लोगों के लिए बट स्टिल अगर क्या कितने हैं थोड़ा मोड़ा अगर जानते हो class 9 के basis पे वैसे class 10 में chapter number 3 यह linear equation जहां पर हम ग्राफ के questions करेंगे बट मानलो जैसे अमन ने पूछा में जैसे कि सर वाइज इक्सक्वार प्लस 4 का हम ग्राफ कैसे ड्रॉ करेंगे तो अब्यसी बात है कि अमन यहां पर हम जो ग्राफ ड्रॉ करेंगे वो उसके लिए हम एक एक x-axis और एक y-axis को ड्रॉ करेंगे तो इसको आमने नाम दे दिया y-axis x-axis y-o y-dash and x-o x-dash x-o x अब यहां पर simple सा funda आपको यह बोला जाता है कि कुछ random points plot कर लो जैसे आपने x का value 0 रखा तो y कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा इस point को आम नाम दे देते है a ठीक है तो आप क्या करोगे अभी 0,4 plot करोगे तो अगर हमने 1,2,3,4 इस तरीके से plot किया तो यह वाला point मेरा a वाला point हो जाएग राइट यह मेरा a वाला point हो जाएगा इसके बाद आप क्या कर सकते हो x के लिए एक अगला value डाल दो 1 x के लिए अगला value डाल दो 1 तो y कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा similarly अगर आप x के जगा पे minus 1 भी रखते हो तो y कितना हो जाएगा अभी भी वो 5 ही रहेगा तो अगर मैं बात करूँ x is equal to 1,5 तो यह वाला point होगा कहीना कर इसको मैं b नाम दे देता हूं इसको मैं c नाम दे देता हूं तो यह जो b point होगा b point होगया मेरा 1,5 का और यह c point होग माइनस 1,5 का तो आपको पता है कि अब जो शेप बनेगा जो शेप बनेगा क्योंकि यह quadratic polynomial है तो इसका शेप पराबोला होगा तो इसलिए आप क्या करोगे graph को ऐसे लेकर आओगे यहां से पास कराओगे यहां से घुमाओगे यह वाले से और फिर b से इसको पास कराओगे ठीक है ना तो यह कुछ इस तरीके का जो शेप बना दिस इस अग्राफ ऑफ ग्राफ ऑफ वाइज इक्वल टू एक स्क्वेर प्लस फो यह रेडमी कौन है भाई स्क्रीन पे जो नोटेशन चाल रहा है पहले तो नाम चेंज करो वढ़ना मैं अभी निकालूंगा कौन है र करके बूत नाम देता हो उसको पता चल जाएगा किसको बोल रहा है देखो मैंने रिनियम करके आपको बूत नाम दिया है ओके बिलीब अमन जो आपके मन में थोड़ा डाउट है क्योंकि हम एक्जैक ग्राफ हमें नहीं बनाना है एक्जैक ग्राफ यह सब आप समझ सकते हो कि जो कर्व होगा है इसका एक्जैक ग्राफ तभी बन सकता है जो हम लोग मल्टीपल पॉइंट कम से कम जब 7-8 पॉइं बन जाएगा ठीक है अंकित नहीं आइटिंग अमन का डाउट था अमन क्लियर है क्या अमन क्लियर ऑके तो आई बिलीब सबके क्वेश्चन यहां पर एंसर हो गए है अब पूर्वा क्वेश्चन पूछ रही है कि सबसे पहले हम ग्राफ ऐसे ही बनेंगे येस अपूर्वा सबसे पहले हम ग्राफ पॉलिनॉमिल्स का बनाते हैं एक्वेश्चन में तो फिर वैल्यू निकल जाती है पॉलिनॉमिल्स के जितने भी ग्राफ होंगे या तो वो यू शेप में होता है या उल्टा यू होता है ठीक है और सबका लॉजिक यह है चार-पाच पॉइंट्स और जॉइन करके वो शेप बना लो बट गुड़ तिंग इस आपको एक क्वाडिटी का ग्राफ बनाना ही नहीं है पूरा NCRT में नहीं बनाना है नहीं किसी ऑलम्पियाड में बनाना है आपको बस नॉलेज होना चाहिए कि एक क्वाडिटी पॉलिनॉमिल का ग्राफ कैसे बनता है वही नॉलेज है इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए ठीक है अभी जैसे मैं 11 में पढ़ा रहा था 11 में भी चैप्टर एक क्वाडिटी वहां पर भी कहीं पर भी मतलब एस सच इतना प्रॉपर ग्राफ बनाना ज़रूरत नहीं पड़ता उनको ग्राफ का नॉले एकस्क्यूब माइनस फोर का शेप देखो कैसा है अगर मालो मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूं एकस्क्यू माइनस इकस्क्यूब माइनस सिक्स्टिफोर कर दिया हूं देख सकते और अगर मैं एपर दाँ आप आप देख सकते है यहां पे तरन किया थोड़ा सा और तॐ उस्के कि तरफ जा रहा है कि अच्छा इस शेप का नाम तो मेरे को क्या बोलते हैं कि यूबिक के शेप का नाम आई थिंक है नहीं नेम आप दा क्या होगा इसको पता है क्या नाम है शेप का क्यों कर भी रहता है मैंने मतलब 11 पे पड़ाया हूं विक्स होगे रहा में भी कहीं पे लिखा हुआ नहीं है अब जैसे लीनियर की केस में स्ट्रेट लाइन होता है ऐख कॉड़िटी के केस में पेराबोला होता है ठीक है बट क्यूबिक की के में कोई नाम है नहीं ऑर नव कह रहा है क्यूभि कि टॉ यह है वो कि अमन घ्राफ ड्रो करने का पोडुशंद नहीं आता है ग्राफ ड्रॉ करने का पोडुशन नहीं आता है ठीक है वेवी वेवी कह रहे सब कुछ लोग चैट में बता रहे हैं वेवी और कुछ लोग बता रहे हैं क्यूभिक कर मेरे खाल से इन लोगों ने इंटरनेट से चापा है अब पूर्वर इतना नहीं जानना है इतना जानने की ज़ुरत नहीं कोई ओलम्पियाड आपके लेवल पर NTSC बगेरा हो गया इवन प्यारे मोज बगेरा भी नहीं पूछते हैं ठीक है हम लोग फाल्दू की चीज़ पर टाइमर बात करें अभी ठीक है नॉलेज तो डेवल तो मैं कह रहा था कि हम लोग अभी तक हमने तीन चीज़े देखी हुई है दो क्लासे बें जिसमें से थर्ड वाला जो है रिलेशने बेट्वीन जीरों जीरों कोफिशन्स मैंने आप लोगों को बताया था कि इस एक्स्ट्रीमली इंपॉर्टेंट फॉर वाट वोट इस समझ में आगया ओके मेरे को फिर यह बताओ कि एक linear polynomial का ठीक है अब मैं आप से पूछूंगा फिर questions अगर समझ में आया होगा है तो एक linear polynomial का सबसे पहले standard form क्या होता है अब यह बताओ मेरे को जल्दी से मिस्टी जल्दी से बताओ अन्मूट मत करो तेल मी इसका जिरो क्या होता है what is the relationship between the zero of a linear polynomial with the coefficients क्या relation होता है वो minus b by a के पॉर्म में रहता है constant by coefficient of x का रहता है value it is minus b by a and b अहाँ पे constant वाला term दिख रहा है अपको और a हमारा x का coefficient है so it's minus constant upon coefficient of x very good मिष्टी thank you next थोड़ा उन लोगों को पूच्टे जो थोड़ा सा Amrit Amrit एक बाद अन्मूट कीजेगा खुदको Amrit quadratic polynomial का standard form क्या होता है a x plus a x square plus b x plus c a x square plus b x plus c where a not equal to c इसके कितने zeros होते हैं इसके maximum 2 होते हैं क्या relation होता है उनका zeros का coefficient के साथ minus यह पहला alpha plus beta का minus coefficient of x by minus coefficient of x by coefficient of x square minus b by a और यहां पर b क्या है minus coefficient of x divided by coefficient of x square अच्छा और और कोई relation होता है इसके अलावा एक प्रोड़क्ट का होता है प्रोड़क्ट का होता है अलफा इंटू बीटा यह कितना होता है यह constant by coefficient of x square होता है अब c यहां पर constant है और यह यहां पर coefficient of x square होता है very good Amrit thank you next और कौन है यहां पर Aman अमन एक बार कीजिएगा अमन मेरे को क्यूबिक के केस में बताओ वैसे आपको पता हुगा कि क्यूबिक पॉलिनोमेल जो है वो ncrt में नहीं पूछा जाता ncrt के बोर्स से नहीं पूछा जाता बड़ ओलंपियाट के लिए इंपॉर्टेंट है तो जल्दी से अमन मेरे को बताओ इसका स्टैनर फॉर्म क्या होता है तो क्यूबिक है इसके मैक्सिमूम कितने जीरों हैं मैक्सिमूम थ्री जीरों है क्या रिलेशन होता है सबसे पहले आप बोलोगे सम उफ जीरों अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा यह होता है माइनस भी वाइए ठीक है अब यहां पर बी क्या है अमन सब्सक्राइब अब यहां पर माइनस कोफिशेंट ऑफ एक्सक्वेर अपान कोफिशेंट ऑफ एक्सक्यू है अच्छा और इसके अलावा और क्या रिलेशन्स होती है जवाइन जब्सक्राइब अचैनल अच्छालिक बीता प्लस प्लस गामा फ्लस प्लस प्लस गामा अलफा है यह कितना होता यह लास्टीघर ऐ डादो लास्ट अलफा बिल्ला मिनला वॉण फिल्यों श्रस्ट की बंट allora अब मुझे यहां पर और वह बहुत इंपोर्टेंट है अभी जब तक उसके questions हम discuss नहीं करेंगे अगला concept पढ़ना कोई ज्यादा फाइदेवन नहीं है अगला concept अगर देखोगे हाँ बोलिये अगा यहां पर यहां पर दिखाएं वहाला अच्छा हां भोलो मैं यहां पर देखो तो एक्स का कोफिशेंट है और एक्स क्यूंट है ठीक है और एक्सक्वेल का कोफिशन तो इसी के साथ हमारा कहने के लिए सारा कॉंसेप्ट यहाँ पर मतब देखो यह बहुत जादा इंपोर्टेंट है अगर मैं इसके आगे के कॉंसेप्स एक पर आपको दिखा जाता हूं आपको पता चल जाएगा कि आगे वाले आपको याद होगा कि एक एलजबरिक एक्सप्रेशन को दूसरे से कैसे डिवाइट करते हैं तो यहाँ पर भी वही चीज़ है बस एक एक्स्ट्रा कॉंसेप्ट हम यूज करते हैं बट में लिए हम वही डिवीजन वाला काम है तो एकदम मुश्किल नहीं है और इसी के साथ ह में CRT में भी यह जो आपका exercise 2.3 है 2.2 है यह zeros और coefficients के बीच के उपर बेस्ट है और अगला जो है यह division algorithm for polynomials division algorithm for polynomials में ध्यान से देखोगे तो यह देखो यह polynomial को इससे divide किया जा रहा है तो यह division सारे students को generally आता है नहीं भी आता होगा तो मैं बता दूंगा इसके अलावा एक यहाँ पर में extra property भी सीखते हैं ठीक है division algorithm यह देखते हैं एक extra property सीखते हैं और यह इस टाइप के questions को solve करते ह situation बहुत important है इसके अलावा exercise खतम हो गया chapter खतम हो गया ठीक है तो अब समझ सत्यों कि मैं आगे अभी क्यों नहीं जाना चाहता हूं क्योंकि जो इसका सबसे important part है that is कि इस से शुरू करें बताओ I think geometrical meaning वाले में कि इसको दिक्कत नहीं होती है लोग जो फसेंगे वो यहाँ पर फसेंगे तो चलिए आप लोगों को अभी classwork दिया जाता है इस exercise का in class exercise के questions आपको करना है ठीक है आपको करना है अभी question number two आपको करना है अभी question number four question number five and question number seven चलिए तो चार questions मैंने दिया है तीन minute के average से आपको 12 minute मिलेगा तीन बच कर 46 minute हो रहा है 3.58 पे खतम हो दाना चाहिए हरी आप everyone चार questions आपके screen पे दिख रहे है या वन्ती के book के ही questions है अगर आपके पास book है तो आप वहाँ भी जा सकते हो यह कौन सा exercise के questions है यह है हमारे nm02.3 nm02.3 के है चलो शुरू करो 12 minute है देखा जाएगा तो इस week हमारे पास अभी दो classes और है इन दो classes में हम इस topic को अच्छे से खतम कर सकते हैं अगर आप इतना अवन्ती के module से questions को complete कर लेते हो तो अगर अवन्ती के module को solve नहीं करते हो अगर स्रीव NCRT को अगर हम follow करते है तो एक ही class और लगेगा और topic खतम हो जाएगा इतना easy है साहिल पेज नंबर के ना मेरे पास जो file है इसका page नंबर अलग होगा तो आप क्या करो आप इधर जाओ 10m02.3 पर जाओ यह दिख रहा है ना relationship between zeros and coefficients आप यहाँ पर जाओ वहाँ मिल जाएगा आपको hurry up everyone और किसी को कोई दिक्कत है कुछ पूछना है तो आप अभी पूछ सकते हो मेरे को message कर सकते हो या फिर unmute कर सकते हो मैंने unmute करने का option दे रखता है सकते हो anything you want to ask कहूत कर सकते हैं अगर आप यह homework कर लेते हो तो अजिए अजिए का इस हुआ अजिए का इस अजिए अजिए हुआ कि अनल ने पूछाए इंशांपलर क्या होता है अर्नव ncrt examples जिसमें जो questions होते हैं वह फोड़े से higher level पे होते हैं खूले से higher level i ego पर तो यह कह सकते हूं कि आडी शर्मा में आप बहुत बार आपने देखा होगा कि क्वेस्टिन्स के साइट ब्रैकेट में वह एंजी आटी एक्जाम्प्लार लिखे हुए रहते हैं वही वाली बुक को पिक करके वह क्वेस्टिन बनाया जाते है चोटी सी बुक होती है सतर रसी रुपेगी कि आप लोग यह पूरा एक्सराइज खतम करोगे कल जो हमारी नेक्स क्लास है तो यह अगर एक्सराइज आप लोग खतम करते हो और उसके सारे डाउट्स भी क्लेर हो जाते हैं आप लोगों के तो हम इसी के उपर कहूत कर सकते हैं कि आप में से कुछ लोग जो लोग अवन्ती के साथ लास्ट के रॉन्लाइन क्लासर पे जुड़े थे आपको पता है आपको पता होगा कहूत क्या है बाकी लोग जिनने नहीं पता सो कहूत इजन ऑनलाइन क्विस कॉम्पेटिशन जहां पर लाइव हम लोग क्वेस्ट खे लेगे यह पंडा रहता है और हर क्वेशन में टाइम बाउंड होता है तो देड़ से दो मिनिट हम देते हैं हर क्वेशन के लिए झाल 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 प्राइक कीजिए मैं पानी पी गया हूँ झाल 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 प्राइक कीजिए मैं तिन जये यह क्या लिखे हो एक स्क्वेर वाड़ा प्राइक कीजिए मैं वाट्सेप पर देख लूँगा झाल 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 यहां पर क्या दिख रहा है बोथ the zeros both are equal in magnitude both are equal in magnitude but opposite in sign simple था किसी को नहीं समझ में आया क्या anyone कोई student जिसे इस वाल नहीं वा it was very easy right simply some of zeros को हमने minus b by a किया b का value 0 दिया हुआ थो question ने तो alpha plus beta का value 0 हो गया alpha plus beta 0 होने का मतलब है अगर हम beta को दूसरे side में भेज देते हैं तो alpha is equal to minus beta तो अगर अब जैसे alpha is equal to minus beta मतलब दोनो magnitude अच्छा हो सकता है आप में से कुछ लोग यहां पर magnitude वाली चीज़ नहीं समझ रहे हो तो magnitude क्या होता है magnitude का मतलब होता है numerical value magnitude का मतलब होता है numerical value without sign ठीक है without sign तो जैसे कि 5 और minus 5 अगर हम 5 और minus 5 की बात करते है तो पांच माइनस 5 से बड़ा होता है लेकिन अगर हम दोनों का magnitude का बात करेंगे न तो 5 का magnitude भी 5 बुलाएगा और minus 5 का magnitude भी 5 बुलाएगा ठीक है तो students क्या यह question समझ में आया अगर समझ में आया तो जल्दी से एक बार hand risk कर दो yes पर क्लिक कर दो hand risk कर दो अगर समझ में आगया तो ताकि मेरे को पदा चल जाव में आगे बढ़ सको ओकी 50% से जादा लोगों ने तो कर दिया है चलो यार ठीक है more than 50% done बस 4-5 लोग बचे हुए ग्रेट थैंकी फॉर रिस्पॉंसेस अनुराधा कोई डाउट है कि अनुराधा आगे बढ़ते हैं रिया कुछ पूछना है यहां पर अनुराधा कुछ पूछना है क्या नो सब गलती से हो गया तो आच्छा ठीक है next आइब यह हो गया clear आते question number 4 पे question number 4 में बोला है कि हमारे पास polynomial क्या है हमारे पास polynomial है 3x2-8x2k1 3x2-8x2k1 और यहां पर बोल रहा है कि इसका एक 0 जो है वो दूसरे का 7 times है find the value of k question आप सब को दिख रहा होगा मैं इसे यहां पर solve करना शुरू करता हूँ so this is question number 4 the polynomial is 3x2-8x2k1 और यहां पर question ने क्या बोला है कि एक 0 जो है वो दूसरे का 7 times है तो आपको अलफा मान लेते हैं so therefore according to question other 0 कितना हो जाएगा जो दूसरा 0 है वो कितना हो जाएगा वो इसका 7 times हो जाएगा ठीक है अब यहां से आपको क्या पूछा है question है आपको के का value निकालने के लिए दिया आपको के का value निकालने के लिए दिया और हम ऐसे भी कहने के लिए टॉपिक देख रहे हैं relationship between zeros and coefficient इसका मतलब है कि कहीं न कहीं सम और जीरो और product of zeros तो यूज होना ही है sum of zeros और product of zeros तो यूज होना ही है हो सकता है कि आपके दिमाग में बिल्कुल नहीं आ रहा हो कि सर इसके आगे क्या करेंगे तो दो तिन चीजे हर question में आपको करना है सबसे पहले इसको compare करो standard form के साथ इसको compare करो माइनस 8 और c का value होता है क्या c is the constant आप में से कुछ लोग यहां पर थोड़ा सा गलती कर सकते हो पर देखो 2k में k भी एक constant है तो 2k constant हो गया और 1 भी constant है तो यह जो पूरा 2k प्लस 1 है यह एक constant की तरह काम करेगा पूरा जो 2k प्लस 1 है यह एक constant की तरह काम करेगा ठीके students तो यहां पर a मिल गया b मिल गया c मिल गया और और हो सकता आपके जैसे मैं कहला था कि हमेरे दिमाग में नहीं चल रहा कि कैसे करेंगे इसको solve तो at least at least first time कर रहे हो तो जो जो चीज़ पता है सब लिखना तो चाहिए था जो जो पता है सारी चीज़ हम लिखते हैं कि ने तो हमे एक चीज़ हम क्या लगाएंगे sum of zeros लगाएंगे एक जगा पर sum of zeros लगाएंगे minus b और एक जगा पर product लगाएंगे c और देखो खाली में इतना लिखूंगा तो शायद आपको चमक जाएगा तो यहां पर sum करेंगे तो वो हो जाएगा alpha plus beta अब beta के जगा है 7 alpha है तो alpha plus 7 alpha और minus b यह मतलब कितना हो गया b का value है minus 8 तो यह minus of minus 8 upon 3 हो जाएगा और दूसरा है product product में क्या हो जाएगा alpha into 7 alpha c वाइए c का value है 2k plus 1 and a हो गया मेरा 3 ठीक है चलो अब यहां देखो आप खुद से देखो हमको k का value निकालना है खुद से देखो हमको k का value निकालना है रुको मैं कि किसी को पूछता हूं यहां पर अनुभाव अनुभाव गर एक बार मुट किजिए खुद को कि अ कि अ कि अनुभाव कि डरो माद अन्म्यूट करो कि अ ओनलाइन का फायदा यह आफ्लाइन में रिस्पॉंड तो होता अकिलेश कि एक बार मुट किजिए चलो फिर अपने पुराने स्टूडेंट को पकटते हैं अप पूर्व यह बताएं कि हमको यहां पर के का वैल्यू निकालना अभी आपको कहां पर दिख रहा है अब यहां से के निकालने के लिए हमको क्या चाहिए होगा इसके लिए अल्फा अल्फा की वैल्यू निकालके प्रॉड्ट वाले इसमें पूट करतेंगे तो अल्फा निकालने के लिए हम कहां पर आ गए सम वाले पर आ गए सम वाले पर आगा अब देखोगे तो अल्फा प्लस 7 अल्फा हो गया 8 अल्फा का वैल्यू यहाँ पे plus 8 by 3 हो गया sorry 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 plus 8 by 3 हो गया दोनों जगह से 8 it cancel हो गया तो यहाँ से मेरे पास alpha का value निकल कर आ गया 1 by 3 और यह अब alpha का value हम यहाँ पे put करेंगे तो यह 7 alpha square था वैसे 7 alpha square का value 2k plus 1 था alpha का value 1 by 3 रखा गया तो 1 by 3 का square हो जाएगा 1 by 9 1 by 9 is equal to 2k plus 1 divided by 3 हो गया और यहाँ से हम 3 को cancel करते हैं 9 cancel क्या कहरे हो हाँ 9 से 3 cancel हुआ तो यहाँ पे बचा 7 by 3 7 by 3 is equal to 2k plus 1 यहाँ से 2k का value आ जाएगा 4 by 3 4 by 3 हमारा 2k हो गया एक एक तू दोनों जगह से कटेगा तो यहाँ से k का value आ जाएगा 2 by 3 तो एक्तम सिंपल से question था मतर्ब देखो हो सकता था आपकी दिमाग में नहीं आया है but at least मैंने क्या किया में जी शुरुवात देखियो मैंने देखा कि जो मेरे पास quadratic polynomial दिया गया था वहाँ से मैंने ABC निकाल लिया और क्योंकि मेरे पास एक जीरो और दूसरा जीरो का कुछ relation था तो मैंने एक को अलफा माना वहाँ से दूसरा जीरो मेरे 7 अलफा निकल गया मेरे को नहीं समझ में आ रहा था कि मैं कैसे क का value निकालूँगा तो मैंने क्या किया मैंने देखा कि या relationship लिख देते हैं तो एक बार sum लिख दिया एक बार product लिख दिया तो मैंने देखा कि k जो है वो product वाले side में है अब product वाले side में अगर आप देखोगे तो वहाँ alpha into 7 alpha is equal to 2k plus 1 upon 3 लिखा हुआ है वहाँ से k का value अगर हम निकालना चाहते है तो मेरे को alpha जानना जरूरी है अब मेरा दिमाग फिर कहां पर चलने लगेगा alpha की value पहले निकालते है alpha की value पहले निकालने के लिए फिर हम गए sum वाले के उपर क्योंकि sum वाला अगर आप देखोगे जो black color से लिखा हुआ है alpha plus 7 alpha is equal to minus or minus 8 upon 3 तो उस equation में सिर्फ alpha present है उस equation में बस alpha की value नहीं पता है तो वहां से alpha हमने easily निकाल लिया 1 by 3 और उसके बाद इस alpha की value को product में use करके हमने k का value यहां से find out कर लिया ठीक है ग्रेट रिया next आते अगले question के उपर next question is question number 5 5 दिया था मैंने आपको या 6 दिया था यहां पर बोलाई if m and n are the zeros of the polynomial 3x square plus 11x minus 4 3x square plus 11x minus 4 find the value of m by n plus n by m तो देखो अगीन मान लेते हैं कि मेरे से भी मेरे को दिमाग में नहीं चल रहा कि मेरे को क्या करना है मैं क्या करूंगा 3x square 3x square minus 11x plus 4 इसको लिखेंगे इसको compare करोगे abc के साथ तो आपको दिखेगा a का value है 3 b का value है minus 11 and c का value है 4 यह पहली चीज़ दिखेगी next हमें बोला था m और n zeros है m और n zeros है यह बोला था ठीक है तो हमको यहां से क्या पता चल जाएगा m plus n कितना होना चाहिए minus b by a होना चाहिए तो minus of minus 11 upon 3 मतलब m plus n कितना हो गया 11 by 3 हो गया m into n कितना हो गया m into n product हो गया c by a तो 4 by 3 इतना हमने लिख लिया खीक है question हमसे क्या पूच रहा था question हमसे पूच रहा था m by n m by n plus n by m यह पूच रहा था question मेरे से मेरे को नहीं समझ में आया तो मैंने क्या किया हम पर LCM ले लिया तो LCM लिया तो नीचे LCM बन गया mn mn बनने के साथ साथ आपको थोरा साथ दिल में घंटी बजना चाहिए क्योंकि mn का value यहाँ पर 4 by 3 दिख रहा है और LCM लेने के कारण ऊपर क्या बन गया ऊपर बन गया m square plus n square ठीक है अच्छा अब आप लोगोंने class 8 में basic maths जो identities वाला जो chapter था chapter number 9 तो वहाँ पर देखा होगा यह चीज कि alpha square plus beta का square को हम लिख सकते हैं alpha plus beta का whole square minus 2ab क्योंकि आप समझ सकते हो जब आप alpha plus beta का whole square को expand करोगे जब आप alpha plus beta का whole square को जब आप alpha plus beta के whole square को expand करोगे तो वहाँ से 2ab निकलेगा और बाहर minus 2 भी तो cancel हो जाएगा अच्छा इसका use क्यों करना चाहते हैं हम लोग क्योंकि फिर कहीं न कहीं यह alpha plus beta जो है वो sum की तरह काम करेगा और जो alpha into beta है वो कहीं न कहीं प्रोडक्ट की तरह काम करेगा ठीक है यह logic है मेरा तो इसको use करते हैं यहाँ पर I will write it as M plus N का whole square minus 2 M N whole divided by M into N जहाँ पर किसी को दिक्कत होगा hand raise कर सकता है अगर किसी को को दिक्कत है hand raise कर सकता है मिष्टी करें सर माइनस 11 नहीं है 11 X है अच्छे 11 X है क्या अगर यहाँ पर 11 X है तो यह यहाँ से कट जाएगा ठीक है यहाँ से कट जाएगा यहाँ पर minus रहेगा ठीक है मिष्टी थेंक यू next रिया formula थोड़ा सा गलत लगा रहे हो it will not be minus 4 M क्योंकि अगर आप expand करोगे ना M plus N का whole square को तो वहाँ से plus 2 M और minus 2 M तो आपका M minus N का whole square लिख लो है आप ठीक है moving forward तर फिर से बताएंगे सुरू से सर्थ ओके देखे यह हमारे पास polynomial दिया हुआ था हमने यहाँ से ABC का value निकाल लिया अराम से ठीक है और हमें question ने बोला था कि इस polynomial के M और N क्या है zeros है तो अगर यह zeros है तो इनका sum और product का हम relation निकाल लेता है तो M plus N मेरा sum हो गया यह sum मेरा minus V by A होगा तो minus 11 by 3 हो गया और यह product मेरा M into N होगा वो मेरा 4 by 3 हो गया ठीक है फिर आपसे question है इसका value पूछा था अब इसका value सीधा आपके दिमाग में शायद नहीं चमक रहा होगा आपने क्या किया आपने LCM ले लिया LCM लिया तो नीचे क्या बन गया product बन गया उपर क्या बन रहा था M square plus N square अब ध्यान से देखोगे तो हमारे पास एक यह relation है खाली M और N का और एक यह relation है तो यह relation तो सीधा साधा denominator में use हो रहा था बट numerator में अभी भी straightforward use नहीं हो रहा था इसके लिए हम क्या करेंगे इसके लिए हम यह जो black color में जो box बनाये मैंने यहाँ पर हम देखेंगे कि A square plus B square को क्या हम A plus B और A into B का help से निकाल सकते हैं A square plus B square को क्या हम A plus B और A into B का help से निकाल सकते हैं तो हमने देखा कि वो A plus B का whole square होता है minus 2A b होता है A plus B का whole square होता है minus 2A b होता है तो A plus B मेरा sum की तरह काम करेगा और A into B मेरा product की तरह काम करेगा उस चीज़ को मैंने यहाँ पर use किया M square plus N square में यहाँ पर इसको मैंने put किया तो आप देख सकते हूँ कि यहाँ पर M plus N है यह मेरा sum वाला part हो जाएगा M into N product है M into N product है तो आप मैं खाली value put करूँगा तो यह देखिए यहाँ पर minus 11 by 3 का whole square M into N मेरा 4 by 3 है उसको रखेंगे whole divided by M into N यह भी 4 by 3 है और यह value आप यहाँ पर करोगे calculate ठीक है यह value यहाँ पर करोगे calculate तो calculation मैं आप पर छोड़ देता हूँ फिर is this clear to everyone 4 15 हो चुक है actually it's 4 16 में इस सारे 4 में अगली class है जल्दी बताओ यहाँ पर done क्या सर आगे बता दीजे वस आगे क्या 7 नमबर मैं सोचा calculation पूछते है अभी पकर के पितता last question is question number 7 कही न कहीं 7 जो है वो 5 जाथा ही question है यहाँ पर M by M प्लस N by M था लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे अगर आप यहाँ पर अच्छा find a quadratic polynomial बोला हुआ है ना ओके I have not taught you this thing मैंने आपको इपढ़ाया नहीं अभी तो एक खोटा सा छोड़ दीजे तो नहीं अभी बता दूता हूँ कोई बड़ा चीज नहीं है एक्चली वो next class में बताएगा सर छोड़ दीजे अभी चलो ठीक है आपकी भी अगली class होगी चलो फिर मैं यहीं पहें नहीं है सर नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है सर अच्छा बता दीजे चलो फिर दो मिनिट का चीज है देखो जब हमारे पास पॉलिणोमिल होता है तो हम उससे zeros निकालना जानते है तो अगर हमको zeros मिलेगा तो क्या कार्यमनी बता सकते हैं विलकुल बता सकते हैं तो क्या है logic कि if if zeros of quadratic polynomial if zeros of a quadratic polynomial are alpha and beta अगर वो alpha and beta है then आप चाहो तो उस quadratic polynomial का पूरा expression लिख सकते हो और वो क्या होता है वो होता है x square minus sum of roots ठीक है sum का मतलब यहाँ पर sum of roots है sum of roots into x plus product of roots plus product of roots ठीक है अब जैसे कि अगर मालो मैंने आपको zeros दिये हुए है 2,3 2,3 अगर मैंने आपको यह zeros दिये हैं तो उसके लिए जो मेरा qp होगा quadratic polynomial जो होगा वो हो जाएगा x square और 2 और 3 को जोड़ोगे तो 5 हो जाता है तो x square minus 5x और product करोगे 2 into 3 का product of root नहीं यहाँ पर zeros लिखना है zeros zeros तो यहाँ पर product करेंगे तो 6 आजाएगा plus 6 और आपको भी पता है कि x square minus 5x minus 6 का middle term factorization करते हैं तो x minus 2 into x minus 3 आता है तो वहाँ से x का value आजाएगा 2 और 3 वहाँ से x का value आजाएगा 2 और 3 ठीक है तो यही इसी formula को use करके आप question number 7 को solve कर सकते हों ओके साहिल पर यहीं पर मैं end करता हूं thank you everyone homework में group पर अभी update कर दूँगा group पर अभी update कर दूँगा लगी जुख और वाँ और आख प्याएगां जी वहीं है जैज प्रूईन ट 1957 कर दो पर बालदित 15 व्म बालदित